इसमें पहला उपचार है हल्दी कुमकुम लगाना। हल्दी कुमकुम लगाने का अर्थ है सुहागिन के रूप में घर में आई साक्षात आदिशक्ति की पूजा करना। इस उपचार द्वारा सुहागिन में विद्यमान श्री दुर्गा देवी का तत्व जागृत किया जाता है और भक्ति भाव से उनका आवाहन कर उनकी कृपा दृष्टि प्राप्त की जाती है। दूसरा उपचार है इत्र लगाना। इत्र से प्रक्षेपित गंध कणों की ओर देवता तत्व आकृष्ट होकर वह व्यक्ति के लिए व्यापक रूप में कार्य करता है। तीसरा उपचार है गुलाब जल छिड़कना। सुहागिन पर गुलाब जल छिड़कने से देवता के कार्यरत सगुण तत्व का स्त्री को लाभ मिलता है। चौथा उपचार है आंचल भरना। आंचल भराई की विधि से ब्रह्मांड में विद्यमान श्री दुर्गा देवी की इच्छा शक्ति कार्यरत होती है। इससे श्रद्धापूर्वक उपचार अर्पित करने वाली स्त्री की देह से प्रक्षेपित इच्छा तरंगों का घनीकरण होता है और उसकी इच्छा की पूर्ति होती है। पांचवा उपचार है उपायन देना। उपायन देना तन, मन, धन का त्याग कर दूसरे में विद्यमान देवत्व की शरण में जाने का प्रतीक है। उपायन देने की वस्तु को आंचल के सिरे का आधार दिया जाता है। आंचल के सिरे का आधार देना अर्थात पहने हुए वस्त्र की आसक्ति का भी त्याग कर देह बुद्धि का त्याग करना सीखना। आजकल प्लास्टिक की अधार्मिक वस्तुओं का उपायन देने की अयोग्य प्रथा चल पड़ी है। इन वस्तुओं की अपेक्षा सौभाग्यदायक एवं सात्विक वस्तुएँ जैसे हल्दी कुमकुम, काजल, दर्पण, कंघी, चूड़िया, मंगलसूत्र, बिछिया, वस्त्र इत्यादि तथा नारियल, उपटन, अगरबत्ती, देवताओं के चित्र, धार्मिक ग्रंथ इत्यादि आध्यात्मिक वस्तुएँ उपायन में दे तो उचित और लाभदायक होता है।
सनातन अगरबत्ती यज्ञ कुंड की विभूति से युक्त सनातन अगरबत्ती। चंदन, चमेली, केवड़ा, चंपा इन सुगंधों में उपलब्ध। सनातन अगरबत्ती का उपयोग करें और देवताओं के चैतन्य का अधिकाधिक लाभ पाए। प्रतिदिन उपयोग करें सनातन अगरबत्ती।